इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. जिम्माल बुलिम या नर्वोसा, एक इटिंग डिसॉडर के इलाज के लिए भी किया जाता है, जिसमें यह बिंज इटिंग और परजिंग उल्टी को कम करता है, डोज और कितनी बार आपको इसकी जरूरत है, यह आपके डॉक्टर द्वारा बताय जाएंगे ताकि आपको अ अच्छा महसूस कर रहे हूँ, ऐसा करने से आपकी स्थिती और भी खराब हो सकती है, यह आपको अप्रिय विड्रॉल लक्षन, एंग्जाइटी, बेचैनी, घबराहट, चक्कर, सोने में परेशानी आदी हो सकते हैं, अधिक्तम लाब प्राप्त करने के लिए इस दवा को नियमे तौर पर लें तथा हर दिन एक ही समय पर लें, आपको बहतर महसूस करना शुरू होने में कुछ सप्ता हलग सकते हैं, डॉट, प्राप्त कैप्सूल के कुछ सामानिय साइड एफेक्ट में मिचली आना, अपच, मुँ सूखना, ठकान, भूक में कमी, बड़ा हुआ पसीना आना, साइनसाइटिस, अनिद्रात, नींद में कठिनाए, उबासी लेना और असामानिय सपने शामिल हैं, कम सेक्सूल ड्राइव देर से स्खलन और एरेक्टाइल डिसफंक्शन जैसे सेक्सूल साइड इफेक्ट भी देखे जा सकते हैं, अगर आप अचानक से कोई असामानिय मूड का बिगर्णा या खुद को नुकसान पहुंचाने वाले विचार विक्सित करते हैं, तो तुरंत अपने डॉक्टर को बता दें, इस दवा को लेने से पहले, अगर आपको एपिलेपसी दौरों का विकार, या फिट, डायबिटीज, लिवर, या किड्नी क रोग, हिर्दै संबंधी समस्याएं या ग्लुकोमा है, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए, ये आपके इलाज को प्रभावित कर सकती हैं, गर्भवती या स्तनपान कराने वाली महिलाओं को इसे लेने से पहले डॉक्टर से भी परामर्श करना चाहिए, कुछ आप सुरक्षित रहने के लिए ले रहे हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिये हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं, अगर आपको यह वीडियो पसंद आय हो तो कृपया इस वीडियो को अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विशय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं, अगर आपको ऐसे ही और दवायों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को आल नोटिफिकेशन प पर सेट करें, धन्यवाद